नमस्ते तो ये है दूसरा भाग ये सेशन का पहले भाग में मैंने बताया कि बच्चे को कैसे पकड़ना है ठीक है उसकी स्थिति क्या होनी चाहिए ठीक है तो ये सारी 4-5 पॉइंट्स जो है मैंने आपको बहुत अच्छी तरह समझाया अभी दूसरा जो भाग ऊसमों बताऊंगी कि मा को अपना स्तन कैसे पकड़ना है ठीक है क्या कि मैंने दीक है कि मा जो अपना स्तन है वог गलत-तरीके से पकड़ती है अगर मा बॉत धरीके उसके पकड़ा तो बच्चे के मुह में जो नीचे का दोग यह उंगा on Game Twin जाएगा नहीं जिंदिक है उपको ध्यान में रखना है यह यह भी यह जो दूसरा जो वाला स्टेपें आपको बहुत ध्यान से आपको समझना है और उसका मनन करना है उसका राक्तिस करने है फिल्ड डॉल पे और ब्रेस्ट मॉडल पर प्राक्टिस कर सकते हैं और फिर आप नुबर्न बेबीस और मदर्स पर आप ट्राइ कर सकते हैं तो यह क्या चीज है मैं आपको एक उदाहरण की माध्यम से सिखाती हूं ठीक है यह बड़ा सान्या लेना है तो यह आपके हाथ में अगया बाजा तो आप हमेशा वह वह बड़ा सा बड़ा है उसको आपके मुझ और अपके सामने लाएंगे उव पर अप थोड़ा अफिर उसको आपके मुझ में बड़ा सान्याव धान अशाएगा तो इसकी जो carrots जो है उसकी जो क्रिया है आप देखिए कि मैं क्या कर रही हूँ तो यह सपोस्स बॉंदा मैं लेकर आई मेरे मुझ के सामने फिर मैंने उसको दवाया और फिर मैंने मेरे तरफ यूंखी हूई है और मैं बंदे नीचे की की तरफ रइस बड़ा थेयो और बड़ा से और निवाल खा स्टिके काई कि आप को वही जोनघया लेको जय से ज़ने जैस आप सोच लिए कर वह बंदा यह तो आप देखे कि यह जो उंगली है मेरे खुट' समांतर है तो आप कभी प्रवा कि आप कुछ भी खा रहे है या तो sad cit I don't want he plots वोच पोस्टिक नहीं है लेकिन आपने कुछ भी जो बड़ा सा है तो आप हमेशा उसको दबा कि उसका निवाल जेंगे तो आपकी जो उंगल्या है वो आपकी होड्र के समांतर है तो अभी आप सोचिए इसको कुछ है तो थोड़ा सा करेंगेest और बच्चे को खिलाएंगे ठीक़े अभी आप सोचिए कि बच्चे की मुह में आपको अभी मा का स्तन जो काला निचे का भाग है आपको उसकी मुं में डालना है तो आप भी स्तन को ऐसे ही दबाएंगे जैसे मा है मा कैसे दबाएंगी उसकी उंगलिया है वो बच्चे के होड के समानतर रहनी चाहिए तो यह पुजिशिन में बच्ची अमधर ऐसे इन पूजिशन में मा या तो ऊपर से पकड़ेगी, ठीक है, स्तन को, या तो फिर वो नीचे से पकड़ेगी, तो अभी यह पूजिशन में आप देखें कि मेरे जो उंगलिया है, वो कौन सी डिरेक्शन से आरही है, या तो वो यह जो यह बोलते है उसको यूशेप, या तो तो फिर वो नीचे से U-shape में पकर रही है, ठीक है, अभी ये बच्चे को मैंने ऐसे गुमा दिया, क्योंकि आपको मालूम है कि क्रॉस केडल में बच्चा मा की तरफ देखता है, ठीक है, तो अभी ये पोजिशन में अगर बच्चा आया, तो उसकी जो होट है, वो अभी ऐसे वर्टिकल है, मतलब ऐसे खड़े हुए है, तो मेरी जो उंगलिया होगी, मा की जो उंगलिया होगी, वो भी खड़ी रहेगी, या तो वो उपड़ से खड़ी रहेगी, वा तो या नीचे से खड़ी होगी, अगेन मैं आपको बताती हूँ क्योंकि यह बहुत important concept है ठीक है यह concept सिखे कि मा को अपनी चाती कैसे पकड़नी है ठीक है बच्चे का होट है जो यहाँ पर बच्चे के होट यह पूरे खड़े हुए है ठीक है तो मा की उंगलिया भी खड़ी रहेंगी या तो उपर से खड़ होट चाता खाना आपको डाओ उइसार सकाथा रहुट रहें बच्चे में ऑ departed say मैं अर्ट कि मुझल रहा है तो यен सिलेंगा कि उसको मतया है इसलिसmaू रात में हैं पत्धिती में बच्चा कया है बटाया कि आप नीचे से हुसको पकड़ो ठीक है नीचे से पकड़ेंगे तो क्या होगा कि जैसे वो चाती उसने दबाई, माने चाती दबाई, तुरंती वो देखेगी, बच्चे का मुह देखेगी, और अगर मुह जैसे बड़ा हुआ, वो तुरंती स्टन अपना बच्चे के मुह में डाल देगी, तो वो आपको देखना है, तो दूसरा अरी में आ पूरा घड़ी है, तो यह घड़ी में यह जो आपके दो काटे है, एक तो आपका गंटे का काटा और एक होता है आपका मिनिट के काटा, तो यह जो यहाँ पे है, लेक युनो, बारा बजे, यहाँ पे तीन बजे, छे बजे, नव बजे, तो आपको यह घड़ी तो, आप स तो ये पाजू, लेफ्ट पाजू से ये वाला जो है आंगुठा आपको तीन बजे के जगा पे रखना है, ठीक है, और जो दूसरा वाला जो उंगली है, वो आपको नौ बजे के वहां पे रखना है, ठीक है, और जैसे आपने रखा, ये आपका हो गया U-shape, और जो U-shape का जो नीचे का भाग है, ये वाला, ये आपका छे बजे आना चाहिए, कभी-कभी क्या होता है, कि मा ऐसे पकड़ती है, ठीक है, नौ बजे और तीन बजे रखा लेकिन उसका जो छे बजे का जो है, वो यहाँ पे पांच बजे आ जाता है, ठीक है, तो आपको बोला है मा को, कि ये जो हाथे थोड़ा अंदर की तरफ लेगी, तो ये जो है, पूरा जो यू शेप है, ये यू का जो डिप है, वो आज जाएगा आपका छे बजे, ठीक है, और कितना दूर रखना है, ये आपको ध्यान में रखना है, तीन उंगली यहाँ से, तीन उंगली यहाँ से, और जो जो उंगलीा है, उसके सारे जो चो टिप होता है, जो टेरवे होता है, सिर्फ वहीं से दबाना है, पूरा उंगली उसके चाती पर रखना नहीं है, क् Sumer diplom से जो अभका की वोगते उंगली जब जब ईढलेगा, तो ये उंगली बिच में आएगा, तो ये उंगली न उसबहीं आपको नगाना है अर तीन उंगली यहां से तीन उंगली यहां से दूर और फिर दबा के जैसे बच्चे ने मूँ खोला आपको बच्चे को तुद मेरा पूरा जो नीचे काला भाग है आपको कि Сам मूह में ढलना के तो यह मा को कैसे breast को पकड़ना नहीं है दूसरा इक important point में देखती हूँ जो मेरे को field में बहुत देखने को मिलता है कि मा ऐसे पकड़ती तो है लेकिन दबाती नहीं है बनलोकि सिसी को बत बताया ही नहीं है बद मा को कि you भी बुगी थियले ब्रेस्ट को दबाना है तो आपको कि यह करना है कि मोज फिर आ माहा को बहू कि जब तक वह भी नहीं तो फोटन स्टुटthenर नहीं कि जाका पी जाएगा अगर निपल गया तो उसके मुमें कुछ आएगा ने निपल में दूढ नहीं होता है। यहा की जो काला भाग होता है, वग के अंदर जो नलिया हैं वहां पर बैठा होता है। वहां पे store हुआ होता है, तो अगर वहां पे तबाएगी, तभी वह दूद निकल के बाहर आएगा, ठीक है, तो आपको ये धान में रखना है, कि बच्चे को कैसे पकड़ना है, वो तो आपने सीख लिया, अभी तन को कैसे पकड़ना है, ठीक है, अभी मा जैसे बच्चा आ उसकी जो नक का ये भाग है, वो निपल के सामने है, और भच्चा अभी दूद पीने के लिए तयार है, ठीक है, मा भी रेडी है, भच्चा बी रेडी है, अभी आ जुडाओ का टाइम, ठीक है, मूझ की पकड़ बोलते हैं, मूझ की पकड़, जुडाओ, न इंग्लिश वर्ड ठीक है अटाच्में इंग्लिश वर्ड वो लाचिंग शब्द आप ध्यान वे रखे क्योंकि बहुत इंपोर्टेंट यह यह शब्द है हिंदी में हम लग बोलते है जुडाओ ठीक है तो अपर जुडाओ का टाइम आ गया ठीक है अभी मा को क्या करना है क mao कि भी कि बच्चा ऐसे होमोन नहीं खोलता है टीक है तो वो मुझ खोलने के लिए मा क्या करेगी उसके जो निपल है वो यहां पे बच्चे के निपल को यहां पे माक का जो निपल है वो बच्चे के नाक पे यहां पे थोड़ा वो ऐसा लगाएगी वो जैसे वो थोड़ा यहां पे लगाएगी नाक के उपर या उपर के होट है वहां पे भी वो लगा सकती है ठीक है तो जैसे वो उपर के होट को थोड़ा सा उसने निपल लगाया तो हो क्या करेगा बच्चा मुझ खुलेगा अभी आपको याद रखना है कि बच्चा कितना वड़ा मुझ खुलेगा तो बच्चा लगभग 120 डिग्री जितना मुझ उसका खुलेगा तभी मा को जिराव करना है क्योंकि अगर 120 डिग्री से कम खुला उसका मतलब है कि बच्चा बहुत ही मतलब वो उसका मुझ फिर बहुत चोटा होगा और वो दूद ठीक तरह से खीच नहीं सकेगा तो ध्यान में रखना है कि 120 से 160 डिग्री जितना अगर मुझ खुले तभी बच्चे को जुडाव करना ह ठीक है तो वो आपका हो गया कि कैसे बच्चे को जुडाव करना है ठीक है अभी बच्चे ने बहुत अच्छी तरह मुझ खोला और कभी कोई किया था है कि बतलब इतने कम सेकंड में वो मुझ खोलता है और तुरंट बंद कर देता है तो मा को ध्यान में रखना है उसका ध बात करती है मा फोन पर कभी होती है कभी टीवी देखती है उसका जबी वो जुडाव कर दिये तो उसका कॉंसेंट्रेशन है उसका ध्यान है यहां पर होना चाहिए जैसे बच्चे ने मुझ खोला तुरंट इसको डाल दो ठीक है अभी बच्चे ने सब्सक्राइब पार पांच पॉइंट है वो मैं अभी आपको सेशन में दिखाऊंगी तो उसमें क्या है कि सबसे पहले आपको देखना है कि बच्चे का मुझ कितना बड़ा है ठीक है वैसे मैंने बता दिया 120-160 degrees इतना बड़ा होना चाहिए दूसरा उसके होट कहा है ठीक है क्योंकि जो हमोड़ा है ऐस पर कि बच्चे को कितना दूद बलेगा ठीक है तो मैं यह करते हूं कि मैं फोकस करते हूं कि उसके नीचे के होट काँ होने चाहिए तो लेकिन वह देखने के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा मा को आपको सिखाना पड़ेगा जो नीचे के जो होट निकाल के इसके नीचे के होट के बहुत अची तरह दबा के उसका जो मुं का जो पॉजिशन है वहा को देखना है उसको हम लोग बोलता है examination मतलब उसको examine करना है कि वो मुझ की जो पकड है वो ठीक तरह हुई है कि नहीं हुई है तो यह हो गया दूसरा मैंने क्या बताया कि जो नीचे के होट है वो आपकी जो एरिला है ना काला भाग महां के बॉर्डर पर होना चाहिए नो कभी-कभी क्या ह कि अंगinated बहुत है कि यो कुर्ण भाग कि आपको अогल बहुत चोटा है तो उसके नीचे के होट आएंगे मा के ब्रेस्त के बश्यारा है तो यो चाहतली होगा सैंगल आप गव्चा के आपकीर ध्यान भाग नाइस वहन सब्सक्द कburst in तो यह आपको ध्यान में रखना है, कि उसके उपर के होट कहा है और उसके नीचे के होट कहा है, तो यह हो गया आपका दूसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट है कि आपको देखना है कि उसके जो नीचे के होट है, वैसे बाहर की तरफ होने चाहिए, लेकिन आप सोचे कि जब के होट है वो बाहर की तरफ मुड़े होने चाहिए ठीक है फिर दूसरा पॉइंट है कि जब भी पच्चे को आप दूर पिला रहे हो तो आपको देखना है कि उसकी जो होट है और उसकी जो यह जो डाड़ी है वो बिल्कुल मा के सतन में खुपनी चाहिए हम लोग को ऐसा देख रहे है मतलब बच्चा बहुत दूर है तो मा को बोलो कि बच्चे को और भी थोड़ा अंदर ले और बच्चे को दूद पिलाए ठीक है तो यह एक इंपॉर्टन पॉइंट था कि मैं यह देख रही हूँ कि पूरा बच्ची के होट और इसकी जो डाड़ी है वो खरण भी समीट्रीकल मतलब समान नहीं असमान चुटाओ असमान जुड़ाओ मतलब कि उपर का ऑपर का जो काला भाग है वो आपको दिखना चाहिए और नीची का जो काला भाग है वो माच्चे के मुह में होगा तो यह आपका बहुत इंपॉर्टन बहुत भात पूर्णर दबल चूंज का point है, कि ऊपर के जो काला भागे वो आपको दिखना चाहिए बहार, क्योंकि वो मुह में नहीं है, जो मुह में है, वो आप को देखेंगा नहीं, वो कौन सा भागे नीचे का पाला भाग, ठीक है, तो वो आपको ध्यां में लुड़ एक बार हो गया आपका, क लेकिन ध्यान में रहे कि सीर के पीछे मैंने जो हाथ रखा है, वो हिलना नहीं चाहिए, क्यों? क्योंकि पहले दो मैने में बच्चे के जो गर्दन है, उसका अच्छा नहीं है, तो अगर आपने गर्दन को सही तरह से पकड़ा नहीं है, सीर को सही तरह से पकड़ा नहीं है, तो बच्चा ऐसे बाहर निकल जाएगा, ठीक है, उसकी गर्दन का कंट्रोल नहीं है, तो हमेशा आपको मालूम कि जब छोटे बच्चे को पगड़ते हैं, हम हमेशा उसकी गर्दन को, मलब उसको सहारा देते हैं, ठीक है, तो ये सहारा है, वो आपको छोड़ना नहीं है, व इतना वो दूद बच्चा ले सगया, ठीक है, तो ये आपको धिहान में रखना, अगर आप दूसरा हाथ मा को बोलो कि सिर्फ यहां पे लाके, बच्चे को जो दूसरे हाथ से पकड़ा हुआ है, वो हाथ पे वो रख दे, ठीक है, और वन मोर बहुत पोइंट बहुत इंप बढ़ा रिलाक्स होके तुर दूद पिला है, वो कौन सी भी पुजिशन वे दूद पिला सकती है, मतला वो ऐसे आराम से बैठ के भी पिला सकती है, कभी-कभी उसको ऐसा लग रहा है कि मुझे मेरा पीठ में दर्द हो रहा है, तो थोड़ी पीछे की और भी जाके दूद सकती है, लेकिन ये एक बार ये पुजिशन आ गया, तो आपका कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है, तो ये हो गया आपका ब्रैस का पकड़ना, अभी एक दूसरा मुझे एक बातों का बिंदू बताना था, कि कभी-कभी क्या होता है कि मा की जो स्तन होते है, वो बह प्रॉब्लम नहीं सकता है, ठीक है, तो क्या होगा, कि जैसे वो हात निकाल दिया, तो वो बच्चे के मुझ से वो स्तन निकल जाएगा, तो अगर ये अगर इसई आ रहा है, आपके फिल्ड में, तो आपको क्या करना है, मा को बोलो कि जैसे वो हात ऐसे ला रही है, तो यह जो कौनी का यह एःंगल के का स्थन को सपोर्ट करें तो जो कि मा吧 को यहाँ पर सपोर्ट करना को पड़े है तो इसलिए अगर यह क्वह फिर' मा को पड़ेगा कि यहां पर पकड करना पड़ेगा स्थन ऐसे ही ठीक है और यहां पर जो मेरे हाथ है वहाँ पर नीचे 3 तक्या रखना पड़ेगा ठीक है एक बार वह तीन तक्या रख दिया तो मा को भी सपोर्ट मिलेगा और मा को थकान भी नहीं हो गई तो यह हो गया आपका कि छाती को कैसे पकड़ना है और बच्चे को कैसे उसका जुडाव करना है तो उसके उपर ये बहुत अच्छा सा ये सेशन हमारा हो गया है और एक बार मैंने वापस बता देती हूँ कि एक बार वो उसके स्तन में मुह आ गया एक बार मदर ने देख लिया कि कैसे उसको एक्जामिन करना है कैसे उसको जाचना है एक बार वो सब जाच उसकी हो गई फिर वो अपना हाथ यहाँ पे लेके आके वो बच्चे को दूद पिला सकती है ठीक है लेकिन यह जो हाथ है यह वाला हाथ शुटना नहीं चाहिए ओके थैंक्यू सो मच कैसे बाचना है